दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो दुनिया के 5 सबसे खतरनाक कीड़ों के बारे में है, जिसके काटने मात्र से ही इंसानों की मौत हो जाती है। I hope आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगेगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल what the fact हिन्दी को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।
लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।
Number 5, botfly. दोस्तों, इस इंसेक्ट को देखने के बाद शायद आपको लगे कि ये आम मक्खियों की तरह है, पर एक बात आपको बता दें कि ये आम मक्खियों से बिल्कुल अलग है, क्योंकि ये जब किसी इंसान को काट देती है तो botfly अपने लार्वा से इंसानों की स्किन के अंदर कुछ पैरासाइट छोड़ देता है, जिससे इंसान अपने शरीर पर कुछ चलता हुआ भी महसूस कर सकता है। botfly मुख्य रूप से मध्य व दक्षिणी अमेरिका में पाए जाते हैं। अगर मादा botfly इंसानों या जानवरों को काट ले तो ये उनके अंदर कई अंडे दे देती है, जो शरीर के अंदर 60 दिनों तक रह सकते हैं। ऐसे में भलाई इसी में है कि इस मक्खी से हमेशा दूरी बना कर रखें। Number 4, kissing bug. दोस्तों, आप ये टाइटल सुनने के बाद हैरान जरूर होंगे क्योंकि इसका नाम ही कुछ ऐसा है, बट इसके पीछे भी कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट है। दरअसल ये कीड़ा इंसानों और अलग अलग जानवरों का खून चूसने के लिए जाना जाता है और इसका किसिंग बग नाम इसलिए पड़ा क्योंकि यह हमेशा इंसानों के होंठों से खून चूसता है और ये ऐसा इसलिए करता है क्योंकि इसे यह हिस्सा नरम लगता है और खून चूसना आसान हो जाता है। लेकिन जब भी ये ऐसा करता है तब यह इंसानों के शरीर में ट्राइपेनोसोमा क्रूजी नाम का पैरासाइट छोड़ देता है और इस कारण वह व्यक्ति बीमार पड़ जाता है। किसिंग बग से होने वाली बीमारी को चंगस कहा जाता है और चंगस बीमारी के कारण हर साल 1,20,000 से भी ज़्यादा लोगों की मौत हो जाती है। Number 3, scorpion. दोस्तों, बिच्छुओं के बारे में आप सबने सुना और उन्हें देखा भी होगा। वैसे तो बिच्छुओं के 1700 से भी अधिक प्रजातियां पाई जाती है और इन सभी प्रजातियों में से कुछ ऐसे मात्र भर के स्कॉर्पियन होते हैं जिनमें जहर होता है और जिसके कारण इंसानों की मौत हुई हो। लेकिन 25 प्रजातियां ऐसे भी हैं जिनके जहर से इंसानों की मौत हो सकती है। अधिकांश जहरीले बिच्छू अधिकतर गर्म जगहों पे पाए जाते हैं, जैसे कि रेगिस्तान की रेतीली जगहों पे। दोस्तों, डेथ स्टॉकर और इंडियन रेड स्कॉर्पियन उन जहरीले बिच्छुओं का उदाहरण है जिनके डंक से इंसानों की मौत हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको इससे रिलेटेड और जानकारी चाहिए तो हमने स्कॉर्पियन के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना रखा है, जो आपको हमारे वीडियो के आई बटन और डिस्क्रिप्शन पे देखने को मिल जाएगा। Number 2, funnel web spider. दोस्तों, यह स्पाइडर ऑस्ट्रेलिया के कुछ हिस्सों में पाई जाती है और यह स्पाइडर मकड़ियों की ऐसी प्रजातियां है जिसके काटने पर इंसान को इलाज ना दिया जाए तो उसकी मौत हो सकती है। दोस्तों, आपको एक इंटरेस्टिंग बात बता दें, इनका यह नाम अपने जाल बनाने के तरीके से रखा गया है क्योंकि इनका जाल एक फ्यूनल की तरह दिखता है जो दिखने में 1 से 5 सेंटीमीटर तक के होते हैं। फ्यूनल वेब स्पाइडर का डंक नीचे की तरफ मुड़ी हुई होती है जो इतनी मजबूत होती है कि इंसानों के नाखूनों पर भी डंक मार सकती है। हालांकि इन्हें ठंडी और नमी वाली जगहों में रहना ज़्यादा पसंद होता है। वैसे तो फ्यूनल वेब स्पाइडर की 35 के करीब प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से 6 ऐसे होते हैं जो इंसानों के लिए जानलेवा होती है। नंबर 1, मॉस्क्यूटो। दोस्तों, हमारे बीच रहने वाला ये छोटा सा कीड़ा जिसे आप सब में से हर कोई जानता है, शायद ही ऐसा कोई है जो इससे परेशान ना हो, परंतु आप जानते हैं कि ये हमारे लिए कितना हार्मफुल है। दरअसल मच्छर कीड़े की सबसे खतरनाक प्रजातियों में सबसे ऊपर है। छोटे से ये जीव डेंगू और मलेरिया जैसे जानलेवा बीमारी फैलाते हैं, जिस कारण दुनिया में हर साल 7 लाख से 10 लाख लोगों तक की मौत हो जाती है, जो कि किसी भी कीड़ों या जानवरों के मुकाबले सबसे ज़्यादा है। मच्छर लोगों का खून चूसते हैं और अपने साथ बहुत सी बीमारियों को लेकर आते हैं और इंसानों के शरीर में डाल देते हैं, जिससे इंसान को जानलेवा बीमारी होने का खतरा होता है। मच्छर ज़्यादा खतरनाक इसलिए भी है क्योंकि ये दुनिया के हर हिस्सों में पाए जाते हैं। एक रिसर्च के अनुसार ये पता चला है कि मच्छर धरती के लिए बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, इसलिए अगर इनकी प्रजाति को पूरा ख़त्म कर भी दिया जाए तो धरती पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इनको ख़त्म करने के बहुत से प्रयास किए जाते हैं, लेकिन इनकी संख्या इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि इन्हें ख़त्म करना नामुमकिन सा हो गया है।
तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर करें और आगे भी ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं।